देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति, जनवादी राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम। जब कलाम साहब अपनी ज़िंदगी की लड़ाई हार गए थे, एनडीए में उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, एयरफोर्स पायलट बनने का उनका सपना टूट गया। उनके पास केवल देहरादून जाने के पैसे थे। देहरादून, जहाँ पहले एनडीए का एग्ज़ाम सेंटर हुआ करता था और आज भी है, वहाँ से घर लौटने के पैसे नहीं थे। वे वहाँ से 40-50 किलोमीटर का सफ़र पैदल चलकर तय कर घूमते फिरते ऋषिकेश आ गए, जहाँ शिवानंद का आश्रम है। शिवानंद आश्रम के पास एक बड़ी शिला है, नीचे माँ गंगा बहती है। शाम का गोधुली का समय था, जब पैसे नहीं थे तो कलाम साहब ने सोचा कि बहन के गहने गिरवी रखकर आया था, सोचा था पायलट बन जाऊँगा, जहाज़ उड़ाऊँगा तो बहन के गहने भी चुरा लूँगा। सिलेक्शन नहीं हुआ, अब वापस जाने के पैसे नहीं है, ऐसे जीवन का क्या फ़ायदा, आत्महत्या कर लेता हूँ। ऐसा उन्होंने अपनी आत्मकथा अग्नि की उड़ान विंग्स ऑफ़ फायर में लिखा है। शाम के समय उस शिला पर कलाम टहल रहे थे, इसी उद्विग्नता के साथ कि कूद कर जान दे देंगे। तभी संध्या की आरती करके माँ गंगा को प्रणाम करने के लिए स्वामी शिवानंद जी बाहर आए तो उन्होंने देखा कि इस समय एक लड़का गंगा घाट पर टहल कूद कर रहा है। कुछ बात ज़रूर है। पुराना अनुभव, ज्ञानी आदमी, तपस्वी संत तुरंत पहचान गए। बोले, बेटे एक सेकंड रुक, यहाँ। प्रणाम महाराज। क्या हुआ बेटा, यहाँ ऐसे कैसे घूम रहा है? गिर जाएगा तो नीचे गंगा है। कलाम के आँखों में आँसू आ गए। स्वामी जी ने कंधे पर हाथ रखा। बेटा क्या बात है, कहाँ से आए हो? महाराज केरल से आया हूँ, मैं अब्दुल कलाम हूँ। स्वामी जी मुस्कुराए और बोले, फिर अंदर चल, तू तो मेरे आद्य गुरु शंकराचार्य के गाँव से आया है, अंदर चल। कलाम साहब आश्रम के अंदर आए, रात का भोजन वहीं किए और वहीं सो गए।
सुबह हुआ, स्वामी जी ने पूछा, फिर कलाम बोले, स्वामी जी घर जाने के पैसे नहीं थे, यही सोचकर आत्महत्या करने को सोचा था। स्वामी जी बोले, बेटा इतना उदास ना हो, जाने का किराया मैं दे देता हूं, जा दोबारा मेहनत कर, तैयारी कर, कुछ और कर। और कलाम साहब को गीता की पुस्तक भेंट की और कहा, इसे जरूर पढ़ना, यह पुस्तक तुम्हें संबल प्रदान करेगी। कलाम साहब जाने लगे। जाते जाते बोले, स्वामी जी आप तो ज्ञानी हैं, साधु हैं, एक सवाल पूछूं? इस एक सवाल ने भारत को वो हस्ती दी जिसके कारण आकाश में भी हिंदुस्तान की बादशाहत दुनिया के किसी भी दूसरे मुल्क से ज्यादा है। कलाम साहब ने पूछा, प्रभु आप तो दिव्य दृष्टा हैं, आप तो सब कुछ देख रहे हैं, आप इतना तो बता दीजिए कि मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ? भगवान ने मुझे इतना खराब क्यों समझा कि मुझे एक नौकरी नहीं दी? इस पर स्वामी जी ने जो उत्तर दिया वह सुनने लायक है और ग्रहण करने लायक है। स्वामी जी ने कहा, नहीं नहीं कलाम, तू असफल नहीं हुआ है। भगवान ने तुझे नौकरी इसलिए नहीं दी क्योंकि भगवान ने इससे भी बड़े किसी काम के लिए सुरक्षित रखा है तुझे। आज वही कलाम देश के कई महत्वपूर्ण पदों को सुशोभित करते हुए देश के महान राष्ट्रपति बने। मिसाइल की दुनिया में देश का परचम पूरे विश्व में लहराया और देश को परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र बनाया। आज मुझे ऐसे देशभक्त पर गर्व है। ऐसे देशभक्त को उनके जन्मदिन पर मेरा कोटि-कोटि प्रणाम।